ये Face Bleach यूज़ करने के बाद आपका चेहरा शीशे की तरह चमक उठेगा, आपके चेहरे पर इतना गजब का Glow आएगा, चेहरे पर जितने भी दाग धब्बे, pimples, रिंकल्स हैं वो गायब हो जाएंगे। आपको इसका 100% रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपको इस bleach को कैसे प्रिपेयर करना है और कैसे अपने फेस पर इसकी एप्लीकेशन करनी है, वीडियो में पूरा डिटेल से बता रही हूँ। इस bleach को करने के बाद आपके फेस पर no side effect but result market वाली bleach से भी अच्छा आने वाले हैं। लास्ट वीडियो मैंने शेयर की थी कि bleach करने के बाद आपको अपने फेस पर ऐसी कौन सी चीज़ अप्लाई करनी है जिससे कि आपके फेस पर Facial जितना Glow आएगा। उस वीडियो को सभी ने बहुत ही ज़्यादा प्यार दिया और साथ ही साथ उस वीडियो पर बहुत सारे कमेंट थे कि दी आप homemade bleach बनाना सिखाएं, तो डियर आज की वीडियो आपके लिए है। आप इस वीडियो को फुल वॉच कीजिए, वीडियो फैंटास्टिक होने वाली है। इस bleach को आज ही घर पर बनाएं और अपने फेस पर अप्लाई करें। इस bleach को बनाने के लिए हमें जो सबसे पहले चीज़ चाहिए वो है तुलसी लीव्स, यानी कि तुलसी के पत्ते। आपको 15 से 20 तुलसी के पत्ते लेने हैं। अगर आपके पास फ्रेश तुलसी नहीं है तो आप इसकी जगह पर तुलसी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपके घर पर तुलसी का पौधा है, आपके किसी पड़ोस में तुलसी का पौधा है, तो आपको तुलसी के काफ़ी सारे पत्ते ले लेने हैं और आप इन फ्यूचर उनको ड्राई करके उसका पाउडर बनाकर स्टोर कर सकते हैं। आपको तुलसी लीफ का पाउडर कैसे बनाना है घर पर, उस पर मैंने अलग से वीडियो अपलोड की है। आप मेरे चैनल Jeevan beauty tips पर जाकर उस वीडियो को जरूर वॉच करिएगा। अगर आपको market वाली bleach suit नहीं करती है, उसको लगाने से आपकी skin पर प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप इस वीडियो को फुल वॉच करें और आज ही इस तुलसी Face Bleach को घर पर बनाएं और अपने फेस पर अप्लाई करें। मेरे कहने पर इसे जरूर ट्राई करिएगा। मैं 100% गारंटी लेती हूँ कि आपको इसका बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, आप सभी को पता ही है कि तुलसी हमारे फेस के लिए कितनी बेनिफिशियल है। इसमें भरपूर मात्रा में anti fungal, anti bacterial, antioxidant properties पाई जाती हैं, जो कि हमारी skin पर जितनी भी गंदगी है, डेड SKIN है, उसे रिमूव कर कर हमारे नए सेल्स बनने में ग्रो कर हेल्प करती है, उनको ग्रो करती है। और साथ ही साथ तुलसी अगर हमारे फेस की skin ढीली पड़ चुकी है, उसको टाइट करने में, उसे यंग करने में बहुत ही पावरफुल है। आप इस bleach को कैसे प्रिपेयर करना है वो ज़रा ध्यान से देखिएगा। आपको 15 से 20 तुलसी के पत्ते ले लेने हैं, इनको अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, यूज़फुल लग रही है, तो इस मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। नीचे लाइक का बटन है, उसे ज़रूर प्रेस करना। आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत सारी सपोर्ट और मोटिवेशन मिलती है। तो फ्रेंड्स, आपको इस तरह से 15 से 20 तुलसी के पत्ते ले लेने हैं। और नेक्स्ट जो चीज़ हम इसमें ऐड करने वाले हैं वो है फ्रेश aloe vera जेल।
अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप मार्केट वाली किसी भी ब्रांड, किसी भी कंपनी की एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं। आप दो चम्मच भरकर एलोवेरा जेल के आपको लेने हैं। अब हम बात कर रहे हैं कि फ्रेश एलोवेरा जेल कैसे यूज़ करनी है। आप जब भी fresh aloe vera gel use करते हो तो आपको ये जेलो वाला पार्ट इसका रिमूव कर देना है, क्योंकि इसमें बहुत सारा पॉइजन होता है जो हमारी स्किन के लिए हार्मफुल हो सकता है। नेक्स्ट आपको इस तरह से इसके कांटे रिमूव कर देने हैं, जैसे कि मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम आप मेरे चैनल पे आए हैं तो आप प्लीज़ jivan beauty tips को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी अच्छी अच्छी और यूज़फुल वीडियो देखने के लिए नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे क्लिक कीजिए और ग्रे में कन्वर्ट कर दीजिए। बाजू में छोटा सा बेल बटन होगा उसे जरूर प्रेस कर लेना ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे और आप मेरी हर वीडियो देख पाएँ। मैंने यहाँ पर एलोवेरा के टू लीव्स लिए हैं, उनको वॉश करने के बाद येलो पार्ट रिमूव कर दिया है और उनके कांटे इस तरह रिमूव कर दीजिए और आपको एलोवेरा को बीच में से कट कर लेना है और इसके छोटे-छोटे पीसेस आपको कट कर लेने हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जब आपके ये छोटे-छोटे पीसेस कट हो जाएं तो आपको तुलसी के पत्ते लेने हैं और साथ ही साथ पंद्रह से बीस आप क्यूब्स ले लीजिए एलोवेरा जेल के और इन सभी को आपने मिक्सी जार में डाल देना है। जैसे कि वीडियो में आप देख सकते हैं कि इसको मिक्सी जार में डालने के बाद आपको इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। इस पेस्ट की सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे 20 दिन तक फ्रिज में स्टोर कर कर रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। अब आपको इस पेस्ट से अपने फेस के लिए bleach कैसे तैयार करनी है मैं वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। पेस्ट को अच्छी तरह से किसी बाउल में निकाल लीजिए। अब आपको क्या करना है, आपको वो चीज़ लेनी है जो आपकी स्किन को सूट करती है। मैं यहाँ पर ले रही हूँ तीन से चार चम्मच बेसन। अगर आपको बेसन सूट नहीं करता है आप मुल्तानी मिट्टी ले लीजिए। अगर मुल्तानी मिट्टी भी सूट नहीं करती है तो आप गेहूं का आटा ले लीजिए या फिर चावल का आटा। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करनी है हल्दी पाउडर। आपको वन फोर्थ के करीब इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर देना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। नेक्स्ट आपको जो हमने पेस्ट एलोवेरा जेल और तुलसी लीव्स का प्रिपेयर किया था उसके तीन से चार चम्मच इसमें डाल दीजिए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। दोस्तों, मैंने आपको ऑप्शन दी है कि आपकी स्किन को जो चीज़ सूट करती है आपको वही चीज़ लेनी है। आप बेसन लें, मुल्तानी मिट्टी लें, चावल का आटा लें या फिर गेहूं का आटा, चारों में से कोई भी चीज़ डालकर इस पैक को, इस bleach को प्रिपेयर कर लें। और इसे लगाना कैसे है वो ध्यान से देखिएगा। आपको सबसे पहले अपने फेस को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है।
फेस वॉश की हेल्प से। और उसके बाद आपको इस bleach को अपने पूरे फेस और पूरी नेक पर अप्लाई कर लेना है, जैसे कि वीडियो में आप देख सकते हैं। और 20 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। 20 मिनट के बाद आपको इसे कैसे रिमूव करना है आपके साथ वो भी शेयर कर रही हूँ। कुछ व्यूवर्स का ये कमेंट है कि दी हम एलोवेरा जेल को कैसे अपने घर पर स्टोर करके रख सकते हैं। तो डियर, उसके लिए आपको फ्रेश एलोवेरा जेल का पाउडर कैसे तैयार करना है बहुत ही जल्दी मैं अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करने वाली हूँ, आप उस वीडियो को ज़रूर वॉच करिएगा। और अगर आपके घर पर फ्रेश एलोवेरा जेल है तो आप उसे वन ईयर तक स्टोर करके रख सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि 20 मिनट के बाद आपको अपने हाथों को हल्का गीला करना है और 5 मिनट तक पूरे फेस की अच्छी तरह से मसाज करनी है। मसाज करने के बाद अपने फेस को नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए, आपको फेस वॉश यूज़ नहीं करना है। और जब आप अपना फेस वॉश करोगे तो आप रिज़ल्ट देखकर खुद हैरान हो जाओगे। और आपने दोबारा मेरी वीडियो पर आकर मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना है कि आपको इसका रिज़ल्ट कैसा मिला है। I hope आपको फैंटास्टिक रिज़ल्ट मिलेगा। ये बहुत ही अच्छी bleach है, इसको लगाने से ना ही आपकी SKIN पर कोई साइड इफ़ेक्ट होगा और ना ही आपको इसको लगाने के बाद कोई Facial करने की ज़रूरत पड़ने वाली है। ये Face Bleach प्लस Facial है, आपका साथ ही साथ फेस पैक भी लग गया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ मेरी इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। आप जहाँ भी सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, वहाँ पर इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल Jeevan beauty tips को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, अपना प्यार इसी तरह मेरे चैनल पर बना के रखिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। मिलती है मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.